Hello friends, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं फिर से लेकर आ गई हूँ आपके पास एक और microwave की रेसिपी। आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि आप किस प्रकार से जलेबी को microwave में बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसका एक बैटर तैयार कर लेते हैं जलेबी का। इसके लिए मैंने लिया एक कटोरी मैदा, एक चम्मच चावल का आटा, एक चम्मच करीब सूजी लेंगे हम इसमें, और एक चम्मच करीब हम इसमें लेंगे दही। अब हम इसको मिलाकर एक अच्छा सा बैटर तैयार कर लेंगे। और इसे जो मटेरियल का बैटर होता है उसे हमें रात भर के लिए रखना पड़ता है, जिससे कि अच्छी तरह से फूल जाए। अब हम इसे में थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे, जिससे इसमें गुठली ना बने और एक अच्छा सा बैटर तैयार हो जाए। जिसे हम आम जलेबी का बैटर तैयार करते हैं उसी तरह हम इसका भी बैटर तैयार करते हैं। देखिए इस तरह से बैटर तैयार हो गया है। बस हम microwave में इंस्टेंट जलेबी नहीं बना सकते हैं, इसके लिए हमें अपने इस मैदे वाले पेस्ट को रात भर के लिए रखना पड़ता है, जिससे कि वो अच्छी तरह से फूल जाए, तभी हमारी जलेबी अच्छी तरह से बनती हैं। ये देखिए इसका इस तरह से पेस्ट तैयार हो गया है। अब हम इसको रात भर के लिए रख देंगे। रात भर से इसका एक अच्छा सा क्रीमी टेक्सचर तैयार हो जाएगा, अच्छा सा हमारा एक पेस्ट फूल के तैयार हो जाएगा। फ्रेंड ये देखिए ये रात भर हो गया था और ये देखिए आप इसका बैटर खुद ही देख सकते हैं कितना क्रीमी और कितना अच्छा हो गया है। अब हम इसको इस तरह से अच्छी तरह से मिला लेंगे और जितनी जलेबी बनाना है उस उतना मटेरियल हम थोड़ा सा एक अलग से बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने बर्तन में निकाल लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी बेकिंग पाउडर, क्योंकि हम microwave में जलेबी बना रहे हैं उनको हम बेक करेंगे, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर भी ऐड करूँगी। अब दिखाती देखिए बस इतना ही बेकिंग पाउडर, आपको थोड़ा सा बेकिंग पाउडर ऐड करना है इसमें और इसे अच्छी तरह से मिला देना है, जिससे पूरे मटेरियल में बेकिंग पाउडर मिल जाए। इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब हम उसे अच्छी तरह से मिला के अब इसे जलेबी वाले कॉर्न में डाल लेंगे, जिससे हम जलेबी बनाएंगे। इसको अच्छी तरह से फेंट लीजिए थोड़ा आप। देखिए कितना क्रीमी हो गया है, इसीलिए इसे रात भर के लिए रखना पड़ता है कि ये अच्छी तरह से क्रीमी हो जाए और अच्छी तरह से तैयार हो जाए, इस तरह से क्रीमी जैसा। अब इसे बॉटल में भर लेंगे। बॉटल में भरने के बाद इसका अच्छी तरह से ढक्कन लगा देंगे। अब हम चलते हैं अपने microwave की तरफ। तो सबसे पहले हम इसे microwave का मोड सेट करेंगे। हम इसे कन्वेक्शन में बैक करेंगे, तो कन्वे-, कन्वेक्शन सेट कर दिया है मैंने इस गोल वाली बटन से। अब मैं इसे microwave का सबसे हाई पावर 230 डिग्री है मेरे microwave का सबसे हाई पावर, उसको मैं प्रीहीट करूँगी और इसके लिए स्टार्ट के बटन को दो बार दबाएंगे, 1 और 2।
जब तक हमारा microwave प्रीहीट होता है, हम ऐसी जलेबी बना लेंगे। बहुत जल्दी नहीं बनाना है, बस जब प्रीहीट होने को रहे, लास्ट थोड़ा से सेकंड रह जाए तभी बनाइए, नहीं तो ये पूरी तरह से फैल जाएगा। ये देखिए प्रीहीट हो गया और मैंने इसे ढाई मिनट का टाइम सेट कर लिया है। बस ढाई मिनट में ही हमारी जलेबी बेक हो जाएंगी। देखिए ढाई मिनट कंप्लीट हो गए हैं और ये देख लीजिए हमारी जलेबी, ये देखिए किस तरह से इसमें बबल्स उठ रहे हैं, अच्छी तरह से सिक गई हैं। अब हम इसे सीरे में डाल देंगे। इसे गरम-गरम ही डालना पड़ता है सीरे में, जिसमें इसका अच्छा सा रस, इसमें जो शीरा रहता है अच्छे से चला जाए। और microwave की जो जलेबी होती है उसे आप गरम-गरम ही खाइए, ठंडी होने पर ये कड़ी हो जाती है। और आपको इस तरह से कम ऑयल या घी में तैयार करना है microwave में जलेबी तो आप इसे तैयार कर सकते हैं, पर इसे आपको गरम-गरम ही खाना पड़ता है। ये देखिए तैयार हो गई, मैंने सीरे से निकाल लिया, इसमें सीरा भी भर गया है। Thank you friends मेरा वीडियो देखने के लिए। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना।